दिल्ली नगर निगम के सफाई कर्मचारियों के हरताल के समर्थन में कमला नगर में भी बीजेपी ने मार्श निकाला और मुख्य मार्केट पर मुख्य मंतरी केजरिवाल का पुतला फुका बीजेपी का कहना है कि यदी जल्दी ही दिली सरकार ने निगम कर्मचारियों के वेतन का फंड जारी नहीं किया तो वो दिली के विधायकों और मंत्रियों का घेराफ करेंगे कमला नगर इलाके में हाथों में पेपर लेकर बीजेपी ये मार्च निकाल कर ये समझाने निकली है कि दिल्ली सरकार जूट पोल रही है दिल्ली में आज सफाय कर्बचारियों की जो हालत है वो दिल्ली सरकार की वज़े से है दिल्ली की बत्तर होती हालत की वजए भी दिल्ली सरकार का रवया ही है कमला नगर में बीजेपी ने बड़ी संख्या में व्यापारियों को साथ लेकर पैदल मार्श निकाल कर लोगों को यही समझाने की कोशिश की उन्होंने मेन पार्किंग के सामने मुख्य मंत्री अर्विन केजडिवाल का पुतला फुका इन नेताओं ने चेतावनी दी कि यदि दिल्ली सरकार ने अब भी उनकी नहीं सुनी तो वो दिल्ली के मंत्रियों और विधायकों के घरों का घेराफ करेंगे वो ही कारण था कि 3-3 महीने तनकानी मिली तब भी करमचारी इसी विश्वास और अश्वाशन पर काम करता रहा आप ये मान के चलिए अभी जो जेपी भाई ने का ये चिंगारी यहीं पर रुकने वाली नहीं है देश के अंदर अमर्जंसी एक कॉलिज से चालू हुई थी और आई एक कमला नगर मार्केट से उठी वी आवाज यहाँ पर रुकने वाली नहीं है हम अपने विधायक को हम अपने मंत्रियों को इनको घेरेंगे और इनको बता देंगे दिली के सबसे पॉश और प्रसिद्ध मार्केट कमला नगर में केवल एक सबता की हर्ताल ने मार्केट में जगे जगे कूडे की धेर लगा दिये बीजेपी सर्टाल का समर्थन कर रही है साथ ही लोगों को ये समझाने की कोशिश भी कर रही है कि दिल्ली की ये हालत दिल्ली सरकार की हट धर्मिता की वज़े से है गंदगी से दिल्ली बेहाल है और वेतन ना मिलने की वज़े से निगम कर्मचारी परेशान है इस सरह से प्रदर्शन करके बीजेपी इन दोनों पक्ष के वोटर्स को समझाने की कोशिश कर रही है दिल्ली से दिल्ली दरपन के लिए कैमरा परसन लोकेश कुमार के साथ नूर की रिपोर्ट